Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस वीडियो के शुरुआत में मैंने आपको बताया था इस पर्टिकुलर मॉड्यूल के अंदर हम लोग मार्केटिंग मिक्स के दो पीस के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमें पहला है प्लेस या जिसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन बोल सकते हैं और दूसरा है प्रमोशन। तो प्लेस या डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में ऑलरेडी कुछ क्वेश्चंस हमने देखे हैं। अभी हम लोग फोर्थ पी मतलब प्रमोशन के बारे में कुछ क्वेश्चंस देखने वाले हैं। सो, इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि प्रमोशन क्या होता है and what are the importance of promotion. तो सबसे पहले हम लोग प्रमोशन का मीनिंग जानते हैं। तो प्रमोशन एक तरीके का कम्युनिकेशन होता है जो कंपनी कस्टमर्स के साथ करती है। मतलब यहाँ पे प्रमोशन के थ्रू कंपनी कस्टमर के साथ कम्युनिकेशन करती है और कस्टमर्स को अपने प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्म करती है, परसुएड करती है और इन्फ्लुएंस करती है। जैसे कि कंपनी यहाँ पे क्या करती है, प्रमोशन करती है और कस्टमर को बताती है कि वो प्रोडक्ट के अंदर क्या फीचर्स है, वो प्रोडक्ट के क्या बेनिफिट्स है, वो प्रोडक्ट कहाँ पे अवेलेबल होगा। तो सारी जो प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन होती है वो प्रमोशन के थ्रू कस्टमर्स को कम्युनिकेट की जाती है। प्लस यहाँ पे प्रमोशन में अलग-अलग ऑफर्स यूज किए जाते हैं, प्रोडक्ट के बेनिफिट्स बताए जाते हैं। इसकी वजह से कस्टमर जो होते हैं वो परसुएड होते हैं। परसुएड का मतलब क्या होता है, कन्विंस होते हैं और कन्विंस होने के बाद में कस्टमर और प्रोडक्ट परचेस करने के लिए इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। तो इस तरीके से प्रमोशन जो है एक तरीके का कम्युनिकेशन है जो कंपनी कस्टमर्स के साथ करती है और ये कम्युनिकेशन के थ्रू कस्टमर्स को प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्म किया जाता है, परसुएड किया जाता है और प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए इन्फ्लुएंस किया जाता है। तो प्रमोशन मतलब आपको याद रखना है कि कंपनी अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर्स को कम्युनिकेट करती है। Then यहाँ पे प्रमोशन के थ्रू बिजनेस जो होते हैं वो अपने प्रोडक्ट को कस्टमर्स को नोन करते हैं। उसी का मतलब क्या होता है, इन्फॉर्म करते हैं। और ये कौन से कस्टमर्स हो सकते हैं, तो करंट कस्टमर्स भी और पोटेंशियल कस्टमर्स भी, because market में इतनी कंपटीशन है कि जिसकी वजह से हर एक बिजनेस को टाइम टू टाइम प्रमोशंस करते रहना पड़ेगा ताकि करंट कस्टमर जो है वो कंपनी का प्रोडक्ट परचेस करना कंटिन्यू रखे। और पोटेंशियल कस्टमर्स मतलब क्या, जिन्होंने अभी तक कंपनी का प्रोडक्ट परचेस नहीं किया है बट प्रमोशन के थ्रू वो कंपनी का प्रोडक्ट जो है परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्रमोशन है वो क्या करता है, करंट कस्टमर्स को और पोटेंशियल कस्टमर्स को बिजनेस का जो प्रोडक्ट है उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। उसी के साथ साथ प्रमोशन के थ्रू सेलर जो होते हैं वो कस्टमर को इन्फ्लुएंस करते हैं और कन्विंस करते हैं अपना प्रोडक्ट जो है परचेस करने के लिए। तो इस तरीके से प्रमोशन जो है वो प्रोडक्ट को सेल करने के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसी के साथ साथ प्रमोशन जो है वो कंपनी की पब्लिक इमेज इंप्रूव करने में भी हेल्प करता है। Now promotion की वजह से प्रोडक्ट का इमेज जो है वो इंप्रूव होता है और प्रोडक्ट का सेल जो होता है वो बढ़ता है। अभी प्रमोशन की वजह से कंपनी की इमेज भी इंप्रूव हो रही है। Now company की इमेज इंप्रूव करना क्यों जरूरी है, क्योंकि कंपनी की इमेज जब अच्छी होती है तो जो स्टेक होल्डर्स होते हैं वो कंपनी को सपोर्ट करते हैं। जैसे कि सपोज एक कोई पर्टिकुलर कंपनी है जिसकी पब्लिक इमेज काफी अच्छी है, तो वो कंपनी के कस्टमर जो होंगे उनके प्रोडक्ट को परचेस करेंगे, एम्प्लॉय जो है वो कंपनी में होल हार्टेडली काम करेंगे, शेयर होल्डर्स या इन्वेस्टर जो कंपनी को फंड्स प्रोवाइड करेंगे, इवन गवर्नमेंट ऐसे बिजनेसेस को सपोर्ट करते हैं जिनकी पब्लिक इमेज काफी अच्छी है, सप्लायर्स वो कंपनी को time to time raw material supply करेंगे और वो भी अच्छे क्वालिटी के, और उनको क्रेडिट पीरियड भी ऑफर करेंगे। तो जब कंपनी की पब्लिक इमेज अच्छी होती है तो उसकी वजह से क्या होता है कि कंपनी को सारे जो स्टेक होल्डर्स होते हैं वो सपोर्ट करते हैं। लेकिन अगर कोई पर्टिकुलर कंपनी जिसकी पब्लिक इमेज इतनी अच्छी नहीं है या वो कंपनी बहुत ही नई है तो ऑब्वियसली स्टेक होल्डर उनको सपोर्ट करेंगे नहीं। तो यहाँ पे हर एक कंपनी क्या करती है, प्रोडक्ट के साथ साथ खुद की पब्लिक इमेज भी जो है वो इंप्रूव करती है ताकि स्टेक होल्डर्स का वो कंपनी को सपोर्ट करे। तो यहाँ पे हमने देखा कि प्रमोशन की वजह से कंपनी अपने प्रोडक्ट को और सर्विसेज को प्रमोट करती है, मतलब ही कस्टमर्स को कम्युनिकेट। तो यहाँ पे हमने देखा कि प्रमोशन के थ्रू कंपनी अपने प्रोडक्ट को या सर्विसेज को प्रमोट करती है और कस्टमर्स को अपने प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्म, परसुएड और इन्फ्लुएंस करती है। उसी के साथ साथ प्रमोशन के थ्रू कंपनी अपनी पब्लिक इमेज जो है उसको भी इंप्रूव करती है। प्रमोशन जो है वो एक मार्केटिंग टेक्निक है जिसके थ्रू कस्टमर के माइंड में प्रोडक्ट के बारे में एक इंटरेस्ट क्रिएट किया जाता है। उसी के साथ साथ यहाँ पे कस्टमर को as a loyal customer retain किया जाता है। रिटेन करना मतलब क्या, कस्टमर जो है वो किसी और के पास नहीं जाने चाहिए, उस मार्केटर के ही प्रोडक्ट को कस्टमर्स ने कंटिन्यू परचेस करना चाहिए, उसको बोलते हैं रिटेन करना। तो यहाँ पे प्रमोशन ये एक मार्केटिंग टेक्निक यूज करके कस्टमर के माइंडसेट में एक इंटरेस्ट क्रिएट किया जाता है, प्लस यहाँ पे कस्टमर्स को as a loyal customer retain किया जा सकता है। So this was the concept of promotion. तो अगर आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन आता है what is promotion, then you should be able to say कि promotion is nothing but the communication with the customers, जिसके थ्रू कंपनी अपने प्रोडक्ट के बारे में और सर्विसेज के बारे में कस्टमर्स को इन्फॉर्म करती है कि वो प्रोडक्ट के बेनिफिट्स क्या है, फीचर्स क्या है, या वो प्रोडक्ट को कैसे यूज करना है, वो प्रोडक्ट कहाँ पे अवेलेबल होगा। उसी के साथ साथ प्रमोशन के थ्रू कंपनी जो है कस्टमर्स को परसुएड भी करती है, परसुएड मींस कन्विंस करना, और इफेक्टिव प्रमोशन के थ्रू कंपनी यहाँ पे कस्टमर को इन्फ्लुएंस करती है ताकि कस्टमर वो प्रोडक्ट को परचेज करे। न प्रोडक्ट के साथ साथ प्रमोशन के थ्रू कंपनी क्या करती है, कंपनी की पब्लिक इमेज भी इंप्रूव करती है। तो प्रमोशन एक मार्केटिंग टेक्निक है जिसके थ्रू कस्टमर के माइंडसेट में एक इंटरेस्ट क्रिएट किया जाता है और कस्टमर को as a loyal customer retain किया जा सकता है। मतलब कस्टमर जो है वो किसी और कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट नहीं परचेस करेंगे, उसी मार्केटर के प्रोडक्ट को वो परचेस करना कंटिन्यू रखेंगे। सो कस्टमर लॉयल्टी यहाँ पे पॉसिबल होती है because of the promotion. Now we'll see what are the importance of promotion. So पहला Importance है अवेयरनेस। नाउ यहाँ पे प्रमोशन के थ्रू कस्टमर के बीच में ब्रांड नेम के बारे में और प्रोडक्ट के फीचर्स या बेनिफिट के बारे में अवेयरनेस क्रिएट किया जाता है। स्पेशली जब प्रोडक्ट नए होते हैं तो उस केस में ब्रांड नेम या प्रोडक्ट के फीचर्स, प्रोडक्ट के बेनिफिट जो होते हैं कस्टमर्स को बताना काफी जरूरी होता है ताकि कस्टमर वो प्रोडक्ट को देखे और इन्फ्लुएंस हो जाए। सो, यहाँ पे प्रमोशन करके हर एक कंपनी क्या करती है, अपने ब्रांड नेम के बारे में, फीचर के बारे में, बेनिफिट्स के बारे में कस्टमर्स के बीच में एक अवेयरनेस क्रिएट करती है।
आजकल क्या है कि बहुत ज्यादा इंटेंस कंपटीशन है, मतलब मार्केट में बहुत ज्यादा कंपटीशन है, एक ही जैसे प्रोडक्ट बेचने वाली बहुत सारी कंपनियाँ हैं। जैसे सोप में आप लोग देखो, बहुत सारे सोप की कंपनीज जो है मार्केट में अवेलेबल है, hair oil, toothpaste, hand wash, ये सारे ऐसे प्रोडक्ट है कि जिसमें बहुत ज्यादा कंपटीशन है। तो यहाँ पे top of mind awareness create करना बहुत जरूरी है। टॉप ऑफ माइंड अवेयरनेस का मतलब क्या होता है कि अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर के माइंड में एकदम टॉप में अवेयरनेस क्रिएट करना, कि कस्टमर जब भी उस प्रोडक्ट के कैटेगरी के बारे में सोचे तो अपने प्रोडक्ट का नाम ही उनके माइंड में आना चाहिए। जैसे कि अगर हम लोग हेयर ऑयल की बात करते हैं तो हमारे माइंड में सबसे पहले नाम आता है पैराशूट ऑयल, या फिर हम लोग अगर टूथपेस्ट की बात करते हैं तो सबसे पहले नाम आता है कोलगेट, या मिल्क की बात करते हैं तो सबसे पहले नाम आता है अमूल। तो इस हिसाब से सिर्फ अवेयरनेस क्रिएट करना सफिशिएंट नहीं है, तो top of mind awareness create करना चाहिए ताकि कस्टमर जो है उनके माइंड में सबसे टॉप में आपके प्रोडक्ट का ही नाम जो है वो रहे। तो इंटेंस कंपटीशन की वजह से top of mind awareness create करना काफी जरूरी होता है, क्योंकि जो प्रोडक्ट का नाम कस्टमर के माइंड में टॉप में होता है उस प्रोडक्ट को कस्टमर ज्यादा परचेस करते हैं। सो, इस हिसाब से मैंने आपको यहाँ पे बताया कि जो भी प्रोडक्ट्स है उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत जरूरी है, स्पेशली जो नए प्रोडक्ट होते हैं उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना जरूरी है। जैसे इंदुलेखा ऑयल, ये काफी पुराना प्रोडक्ट नहीं है, कुछ साल पहले ये मार्केट में आया है। या ट्रिवागो, ये जो होटल बुकिंग का वेबसाइट है, ये भी काफी पुरानी वेबसाइट नहीं है या ई कॉमर्स कंपनी नहीं है, तो ये भी नई कंपनी मार्केट में एंटर की है, बट बहुत ही कम समय में इन्होंने क्या किया, कस्टमर के माइंड में अवेयरनेस क्रिएट किया हुआ है। तो अवेयरनेस क्रिएट करना काफी जरूरी होता है जो प्रमोशन के थ्रू पॉसिबल होता है। और ये अवेयरनेस जो होता है वो टॉप ऑफ माइंड अवेयरनेस होना चाहिए, क्योंकि मार्केट में कंपटीशन बहुत ज्यादा है। तो सिर्फ अवेयरनेस क्रिएट करके यहाँ पे कस्टमर जो है प्रोडक्ट को परचेस नहीं करेंगे, because customers already बहुत सारे प्रोडक्ट के बारे में अवेयर होते हैं। तो top of mind awareness create करने की वजह से कस्टमर जो है हमारे प्रोडक्ट को ज्यादा परचेस कर सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे पैराशूट, डेटॉल, लक्स, कोलगेट, ये सारे प्रोडक्ट्स को देखते हैं कि ये काफी सालों से प्रोडक्ट जो है मार्केट में बिक रहे हैं, लेकिन इनके प्रमोशंस हम लोग रेगुलरली देखते हैं। उसकी वजह से क्या हो चुका है कि इनका कस्टमर के माइंड में top of mind awareness create हुआ है। सो प्रमोशन जो होता है नए प्रोडक्ट के बारे में भी अवेयरनेस क्रिएट करता है, प्लस जो पुराने प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल है उनकी जो है वो top of mind awareness create करने में प्रमोशन हेल्प करता है। Second importance is attitude. Now जब भी प्रोडक्ट नया होता है तो कस्टमर के माइंड में उसके बारे में न्यूट्रल एटीट्यूड होता है। जैसे अगेन हम लोग इंदुलेखा का एग्जाम्पल लेंगे कि जब ये प्रोडक्ट मार्केट में नया आया होगा तभी कस्टमर्स उसके बारे में न्यूट्रल सोचते होंगे। न्यूट्रल मतलब क्या कि परचेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। एक माइंड कहता है कि प्रोडक्ट को परचेस करना चाहिए because Ayurvedic product है, अच्छा प्रोडक्ट है। फिर दूसरा माइंड कहता है कि शायद तक ये प्रोडक्ट इतना अच्छा नहीं हो सकता है। सो कस्टमर्स क्या होते हैं कि नए प्रोडक्ट में काफी कंफ्यूज होते हैं, उसको न्यूट्रल एटीट्यूड बोलते हैं। लेकिन जितना ज्यादा वो नए प्रोडक्ट के बारे में प्रमोशन किया जाए उतना वो न्यूट्रल एटीट्यूड को पॉजिटिव में कन्वर्ट करने में हेल्प होता है।
तो आज के टाइम पे हम लोग देख सकते हैं कि इंदुलेखा के बारे में कस्टमर के माइंड में पॉजिटिव एटीट्यूड क्रिएट हो चुका है और काफी सारे लोग जो इंदुलेखा हेयर ऑयल जो परचेस करने लगे हैं। तो इस हिसाब से प्रमोशन करके जो भी नए प्रोडक्ट्स होते हैं जिसके बारे में न्यूट्रल एटीट्यूड कस्टमर्स के माइंड में है उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट किया जा सकता है। सेम तरीके से कुछ प्रोडक्ट जो होते हैं उनके बारे में बैड पब्लिसिटी होती है और बैड पब्लिसिटी की वजह से वो प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर के माइंड में नेगेटिव एटीट्यूड डेवलप होता है। जैसे कि आप लोगों को रिसेंटली मैगी का एग्जाम्पल पता है कि उनकी काफी बैड पब्लिसिटी हुई थी कि उनका जो प्रोडक्ट है उसके अंदर काफी सारा लीड पाया गया था जो लोगों के हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, तो उस हिसाब से उनका बैड पब्लिसिटी होके उनके बारे में कस्टमर का नेगेटिव एटीट्यूड डेवलप हो चुका था। और सेम तरीके से आप लोग डेयरी मिल्क का भी एग्जांपल लिख सकते हो कि डेयरी मिल्क जो है उसका कुछ साल पहले उसमें से वॉर्म्स आना शुरू हो गए थे, जिसकी वजह से उसके बारे में भी कस्टमर ने नेगेटिव एटीट्यूड डेवलप किया था। लेकिन इन सब लोगों ने प्रमोशन करके अपनी इमेज जो है वापस से नेगेटिव में से पॉजिटिव में कन्वर्ट की है, जहाँ पे उन्होंने प्रमोशन के थ्रू लोगों को एक्सप्लेन किया कि उनका प्रोडक्ट जो अभी कंजम्पशन के लिए सेफ है। सो मैगी ने जो है वो सारा जो प्रॉब्लम है वो लोगों को प्रमोशन के थ्रू एक्सप्लेन किया, जिसकी वजह से कस्टमर्स ने वापस से मैगी को एक्सेप्ट किया। सेम तरीके से डेयरी मिल्क जो है उन्होंने अपना रैपर जो है चेंज किया, मिस्टर अमिताभ बच्चन जो है उनको एडवर्टीजमेंट में लिया और वापस से उन्होंने अपनी इमेज जो है वो पॉजिटिव बनाई। तो यहाँ पे बेसिकली हमने देखा कि प्रमोशन की वजह से जब नया प्रोडक्ट होता है तो उसका न्यूट्रल एटीट्यूड पॉजिटिव में कन्वर्ट करने में हेल्प होता है। प्लस कुछ प्रोडक्ट ऐसे होते हैं कि जिनकी बैड पब्लिसिटी होती है, जिसकी वजह से कस्टमर के माइंड में उनके बारे में नेगेटिव एटीट्यूड डेवलप होता है, पर प्रमोशन की वजह से वो नेगेटिव एटीट्यूड को भी पॉजिटिव में कन्वर्ट किया जा सकता है। Third importance is brand loyalty. Now brand loyalty का मतलब क्या होता है? तो बेसिकली जब कस्टमर आपके प्रोडक्ट को रिपीटेडली परचेस करते हैं और दूसरा जब कस्टमर आपके प्रोडक्ट के बारे में दूसरों को रिकमेंड करते हैं तो उसको ब्रांड लॉयल्टी बोलते हैं। लॉयल्टी मींस what? ईमानदारी। तो कस्टमर आपके प्रोडक्ट को बार बार परचेस कर रहे हैं, किसी और का प्रोडक्ट परचेस नहीं कर रहे, तो उसको ब्रांड लॉयल्टी बोलेंगे। प्लस वो इतने आपके प्रोडक्ट से सेटिस्फाइड है कि आपके प्रोडक्ट के बारे में दूसरों को ही बता रहे हैं, जिसको हम लोग रिकमेंडेशन बोलते हैं। तो ये दो चीजों को हम लोग यहाँ पे ब्रांड लॉयल्टी बोलते हैं। जब कंपनी इफेक्टिव तरीके से प्रमोशन करती है तो ब्रांड लॉयल्टी डेवलप करने में काफी ज्यादा हेल्पफुल होता है। तो हर एक कंपनी ने यहाँ पे इफेक्टिव तरीके से प्रमोशन करना चाहिए ताकि कस्टमर वो प्रोडक्ट को हर बार परचेज करे और दूसरों को भी रिकमेंड करे। जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कोलगेट है, तो बहुत सारे कस्टमर्स ऐसे हैं जो हर महीने कोलगेट ही परचेज करते हैं। या पैराशूट ऑयल है तो बहुत सारे घरों के अंदर पैराशूट ऑयल को ही प्रेफर किया जाता है। या हैंड वॉश में काफी सारे घरों में अभी भी डेटॉल को यूज किया जाता है। तो कस्टमर्स ये सब प्रोडक्ट को क्या करें, बार बार परचेज कर रहे हैं और प्लस हम लोग कभी-कभी क्या करते हैं, दूसरों को भी रिकमेंड करते हैं इन प्रोडक्ट्स के बारे में। सो प्रमोशन जो है वो यहाँ पे ब्रांड लॉयल्टी डेवलप करने में हेल्प कर रहा है। Next importance is brand image. ना ब्रांड इमेज का मतलब क्या होता है कि प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर के माइंड में एक इमेज क्रिएट करना, ताकि कस्टमर जब भी प्रोडक्ट परचेस करने के लिए जाएँगे तो वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट को ही परचेस करेंगे।
ना जब भी कंपनी इफेक्टिव प्रमोशन करती है तो उसकी वजह से कस्टमर के माइंड में एक ब्रांड इमेज क्रिएट करने में हेल्प होता है। जैसे कि हम लोग हेड एंड शोल्डर का एग्जांपल लेते हैं, तो डैंड्रफ का अगर बात करते हैं तो हेड एंड शोल्डर का ही नाम आता है। या अगर सपोज बाथरूम क्लीनिंग की बात करते हैं जहां पे हमको जर्म्स और वायरसेस जो होते हैं उनको खत्म करना है तो हार्पिक का ही नाम माइंड में आता है। तो इस हिसाब से कंपनी ने यहाँ पे क्या किया हुआ है, प्रमोशन करके कस्टमर के माइंड में ये प्रोडक्ट की इमेज बनाई है कि डैंड्रफ का प्रॉब्लम है तो हेड एंड शोल्डर यूज करो। आपको अगर आपका बाथरूम क्लीन करना है और आप चाहते हो कि 99.9% जर्म्स मरे, वायरसेस मरे, तो हार्पिक यूज करो। या दूसरे एग्जाम्पल, जैसे हम लोग को अगर सपोज यंग स्किन चाहिए तो संतूर को यूज करो, या कैविटी से फाइट करना है तो आप कोलगेट को यूज करो। तो इस हिसाब से कंपनी ने क्या किया, वो अपना ब्रांड इमेज क्रिएट किया है। तो जैसे ही हम लोग प्रॉब्लम के बारे में बोलते हैं, प्रोडक्ट का इमेज जो हमारे माइंड में पॉपअप होता है। डैंड्रफ ये एक प्रॉब्लम है तो हेड एंड शोल्डर का इमेज जो है हमारे दिमाग में आता है। फिर बाथरूम क्लीनिंग ये प्रॉब्लम है तो हार्पिक का नाम जो है कस्टमर के माइंड में आता है। यंग स्किन चाहिए तो उसमें संतूर का नाम कस्टमर के माइंड में आता है। तो ब्रांड इमेज यहाँ पे क्रिएट होती है because of the effective promotion. और ये ब्रांड इमेज काफी जरूरी होता है because of brand image customer जो होते हैं प्रोडक्ट को परचेस करते हैं। इसके लिए हर एक कंपनी क्या कर रही है, अपने प्रोडक्ट के बेनिफिट्स को हाईलाइट करके कस्टमर के माइंड में इमेज क्रिएट कर रही है। ना ब्रांड इमेज के साथ साथ प्रमोशन जो है कॉर्पोरेट इमेज क्रिएट करने में भी हेल्प करता है। कॉर्पोरेट इमेज का मतलब क्या होता है, फर्म की इमेज स्टेक होल्डर के माइंड में क्रिएट करना। जैसे हमने ब्रांड इमेज में देखा था कि कस्टमर के माइंड में प्रोडक्ट की इमेज क्रिएट करना, वैसे कॉर्पोरेट इमेज का मतलब क्या होता है, स्टेक होल्डर के माइंड में फर्म की इमेज क्रिएट करना। अब ये स्टेक होल्डर्स कौन हो सकते हैं, तो शेयर होल्डर्स हो सकते हैं या इन्वेस्टर्स हो सकते हैं, employees, government, customers, dealer, society, ये सारे स्टेक होल्डर्स होते हैं। जो भी लोग कंपनी के साथ एसोसिएटेड होते हैं उनको स्टेक होल्डर्स बोला जाता है। तो share holders, employees, government, customers, dealers, society, ये सब कंपनी के साथ एसोसिएटेड होते हैं। तो इनके बीच में कंपनी की इमेज क्रिएट करना काफी जरूरी होता है, जो प्रमोशन के थ्रू पॉसिबल होता है। और स्टेक होल्डर का कंपनी को सपोर्ट रहेगा तो ऑब्वियसली कंपनी यहाँ पे ग्रो कर सकती है, क्योंकि स्टेक होल्डर जो है कंपनी को अलग-अलग तरीके से कंट्रीब्यूट करते हैं। जैसे शेयर होल्डर या इन्वेस्टर्स कंपनी को फंड देते हैं, एम्प्लॉइज कंपनी में होल हार्टेडली काम करते हैं, गवर्नमेंट कंपनी को परमिशंस देते हैं, सपोर्ट वगैरह करते हैं, कस्टमर जो होते हैं वो कंपनी के प्रोडक्ट परचेस करते हैं, डीलर जो होते हैं वो कंपनी के प्रोडक्ट को मार्केट में पुश करने की कोशिश करते हैं। तो हर एक स्टेक होल्डर जो है वो कंपनी को सपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से कंपनी जो होती है वो ग्रो कर पाती है। इसके लिए स्टेक होल्डर के बीच में कंपनी ने अपना इमेज क्रिएट करना काफी जरूरी होता है, जो प्रमोशन के थ्रू पॉसिबल होता है। और ये Tata, Reliance, Godrej, Hindustan Unilever, Procters and Gambles, L and T, ये सारी कंपनी जो है इनकी कॉर्पोरेट इमेज काफी अच्छी है। और इन्होंने अपनी कॉर्पोरेट इमेज कैसे बनाई हुई है, तो इफेक्टिव प्रमोशन करके।
तो इफेक्टिव प्रमोशन करके यहाँ पे कंपनी अपने कॉर्पोरेट इमेज या कंपनी की इमेज जो है स्टेक होल्डर्स के बीच में एनहांस कर सकती है। और जैसे मैंने आपको बताया कि जब स्टेक होल्डर के बीच में कंपनी की इमेज अच्छी होती है तो स्टेक होल्डर कंपनी को हेल्प करते हैं। तो कैसे हेल्प करते हैं? तो शेयर होल्डर कंपनी को फंड्स देंगे, कस्टमर कंपनी के प्रोडक्ट्स को परचेस करेंगे, डीलर जो है वो कंपनी का स्टॉक जो है अपने शॉप में रखने के लिए रेडी होंगे। तो यहाँ पे अगर स्टेक होल्डर्स का कंपनी को सपोर्ट चाहिए तो कंपनी को कॉर्पोरेट इमेज क्रिएट करना काफी जरूरी होता है। जिस कंपनी की कॉर्पोरेट इमेज अच्छी नहीं होती उस कंपनी को कोई भी स्टेक होल्डर सपोर्ट करेंगे नहीं। मतलब उस कंपनी में ना शेयर होल्डर इन्वेस्टमेंट करेंगे, ना एम्प्लॉइज होल हार्टेडली काम करेंगे, ना गवर्नमेंट ऐसे कंपनीज को सपोर्ट करते हैं और ना कस्टमर उनके प्रोडक्ट को परचेस करेंगे। तो यहाँ पे अगर कंपनी चाहती है कि सारे स्टेक होल्डर्स कंपनी को सपोर्ट करे और कंपनी का ग्रोथ हो तो कंपनी को यहाँ पे इफेक्टिव प्रमोशन करके अपना कॉर्पोरेट इमेज क्रिएट करना जरूरी होता है। Then next importance is counter competitors claim. Now यहाँ पे कॉम्पिटिटर्स कुछ ना कुछ नया करते रहते हैं तो उनके ऊपर अटैक करने के लिए यहाँ पे कंपनी प्रमोशन का हेल्प ले सकती है। तो काउंटर का मतलब क्या होता है, कॉम्पिटिटर अगर कुछ कर रहे हैं तो उसके बदले में कंपनी को भी कुछ करना चाहिए, उसको काउंटर बोला जाता है। सो प्रमोशन के थ्रू यहाँ पे कंपनी कॉम्पिटिटर के क्लेम के ऊपर काउंटर अटैक कर सकते हैं। कॉम्पिटिटर क्लेम का मतलब क्या होता है कि कॉम्पिटिटर अगर बोलते हैं कि हमारा प्रोडक्ट बेटर है तो हम लोग भी यहाँ पे प्रमोशन के थ्रू बोल सकते हैं कि हम लोग भी बेटर है करके, तो उसको बोला जाता है काउंटर कॉम्पिटिटर्स क्लेम, जो प्रमोशन के थ्रू पॉसिबल होता है। यहाँ पे कंपनी जो है वो कॉम्पिटिटिव एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं और कॉम्पिटिटिव एडवर्टाइजिंग करके वो अपना प्रोडक्ट जो है वो कॉम्पिटिटर के कंपेयर में कैसे सुपीरियर है वो दिखाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग एग्जाम्पल देख सकते हो कि expert bar and Vim bar, ये दोनों भी क्या है, डिश वॉश बार है, पर दोनों भी क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर काउंटर अटैक कर रहे हैं, एक दूसरे के क्लेम को वो काउंटर कर रहे हैं। जैसे विम बार है तो वो क्या बोलते हैं, पावर ऑफ हंड्रेड लेमन्स, मतलब हमारा जो सोप है उसके अंदर हंड्रेड लेमन्स का पावर है। वही एक्सपर्ट वाले क्या बोलते हैं कि हमारा सोप अगर आप यूज करोगे तो उससे आपके हाथ जो है वो सॉफ्ट रहेंगे, प्लस ये डबल एक्शन फॉर्मूला है। तो यहाँ पे विम बार ने एक चीज बोली, उसके ऊपर काउंटर अटैक जो है वो एक्सपर्ट ने किया, तो इसको ही हम लोग क्या बोलेंगे, काउंटर कॉम्पिटिटर्स क्लेम। फिर बाद में पॉपुलर एग्जांपल आपको पता है पेप्सी एंड कोका कोला, इनमें हमेशा से ही कंपटीशन लगा रहता है। फिर बाद में यहाँ पे आप लोग डाबर अनमोल का जो ऑयल है वो और पैराशूट ऑयल है उनका भी यहाँ पे देख सकते हो कि डाबर अनमोल वाले क्या बोलते हैं कि यहाँ पे हमारा जो बॉटल है वो हंड्रेड एम एल आपको थर्टी रुपीज में मिलेगा और पैराशूट जो है हंड्रेड एम एल में थर्टी नाइन रुपीज में है। तो हमारा जो प्राइस है वो क्या है, कम है और हमारी क्वालिटी भी अच्छी है। ऐसे यहाँ पे डाबर अनमोल जो है वो पैराशूट के क्लेम को काउंटर कर रहे हैं। सेम यहाँ पे फास्ट फूड में भी होता है, मैकडोनल्ड, बर्गर, केएफसी, ये सब भी जो है वो एक दूसरे के ऊपर काउंटर अटैक करते रहते हैं। तो यहाँ पे कंपनीज क्या करती है, कॉम्पिटिटिव एडवर्टाइजिंग करती है और कस्टमर का जो क्लेम है उसको काउंटर करके अपना प्रोडक्ट कैसे सुपीरियर है वो बताने की कोशिश करती है।
Next importance is educating customers. Now यहाँ पे प्रमोशन के थ्रू कस्टमर्स को एजुकेट भी किया जाता है। अभी कस्टमर्स को किसके बारे में एजुकेट किया जाता है, तो प्रोडक्ट का यूज कैसे करना है, प्रोडक्ट को हैंडल कैसे करना है, प्रोडक्ट के बेनिफिट्स क्या है, ये सब चीजें जो है वो प्रमोशन के थ्रू कंपनी कस्टमर्स को इन्फॉर्म करती है। सो प्रमोशन जो होता है उसके बारे में प्रोडक्ट की सारी डिटेल जो होती है वो कस्टमर्स को प्रोवाइड की जाती है और कस्टमर को प्रोडक्ट के बारे में एजुकेट किया जाता है। ये एक चीज हो गई। दूसरा है प्रमोशन के थ्रू पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन करके पब्लिक को एजुकेट किया जाता है अलग-अलग इश्यूज के बारे में, जैसे save girl child, awareness about AIDS, polio campaign, जागो ग्राहक जागो, या और भी बहुत सारे ऐसे पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन है जो यहाँ पे किए जाते हैं और जिसके थ्रू जो भी हमारे यहाँ पे सोसाइटी में इविल्स है या जो भी हमारे यहाँ पे सोसाइटी के अंदर प्रॉब्लम्स है उसके बारे में लोगों के बीच में एक अवेयरनेस क्रिएट की जाती है और उनको एजुकेट किया जाता है। जैसे पहले पोलियो के बहुत सारे केसेस हमारे यहाँ पे हुआ करते थे, बट उन्होंने प्रमोशन करके लोगों को पोलियो का इंपॉर्टेंस जो है वो इन्फॉर्म किया, जिसकी वजह से पोलियो के केसेस अभी काफी कम हो चुके हैं। सेम टीबी के बारे में हो सकता है कि पहले टीबी के केसेस बहुत ज्यादा हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने टीबी के बारे में प्रमोशन करके लोगों को टीबी के ट्रीटमेंट के बारे में इन्फॉर्म किया और अभी टीबी के केसेस भी रिड्यूस होते जा रहे हैं। सेम तरीके से आजकल हम लोग देखते हैं स्वच्छ भारत अभियान, तो लोगों के बीच में एक अवेयरनेस क्रिएट किया है कि क्लीनलीनेस कितना जरूरी है। Then सर्व शिक्षा अभियान वगैरह, ये सारे पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन्स है जिसके बारे में यहाँ पे प्रमोशन के थ्रू लोगों को एजुकेट किया जाता है। सो, दो चीजें आपको यहाँ पे याद रखना है कि प्रमोशन के थ्रू प्रोडक्ट के बारे में या सर्विसेज के बारे में भी कस्टमर्स को एजुकेट किया जा सकता है, प्लस सोशल प्रॉब्लम्स के बारे में भी यहाँ पे पब्लिक को एजुकेट किया जा सकता है। Next importance is expansion of market. जितना कंपनी प्रमोशन करेगी उतना कंपनी का जो मार्केट है वो एक्सपांड होने में हेल्प होगा। मतलब यहाँ पे कंपनी क्या करेगी, प्रमोशन करते जाएगी, जिसकी वजह से प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ेगी, सेल्स बढ़ेगा, जिसकी वजह से कंपनी लोकल लेवल से रीजनल लेवल पे अपना बिजनेस लेके जाएगी, रीजनल लेवल से नेशनल और नेशनल लेवल से इंटरनेशनल लेवल पे अपने बिजनेस को लेके जा सकती है। तो जितना कंपनी प्रमोशन करेगी उतना कंपनी का सेल बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा और कंपनी का मार्केट जो एक्सपांड होने में हेल्प होगा, जो हर एक कंपनी का ऑब्जेक्टिव होता है। कोई भी ये नहीं चाहता है कि मेरा बिजनेस जो लोकल लेवल पे ही रहे, हर एक जन चाहते हैं कि मेरा बिजनेस जो एक्सपांड हो। तो प्रमोशन जो है वो बिजनेसमैन को हेल्प कर सकता है अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने में। Next importance is persuasion. ना परसुएशन का मतलब क्या होता है, कन्विंस करना। तो यहाँ पे कंपनी प्रमोशन के थ्रू प्रोडक्ट का जो सुपीरियरिटी है वो कस्टमर्स को इन्फॉर्म करती है, जिसके थ्रू कस्टमर जो है वो प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए परसुएड होते हैं या कन्विंस होते हैं। उसी के साथ साथ कंपनी यहाँ पे अलग-अलग ऑफर्स के बारे में कस्टमर्स को इन्फॉर्म करती है, जैसे डिस्काउंट, एक्सचेंज ऑफर, कोई फ्री गिफ्ट या एक्स्ट्रा क्वांटिटी, ये सब चीजें जो होते हैं वो प्रमोशन के अंदर हाईलाइट किए जाते हैं, जिसकी वजह से भी कस्टमर जो है वो कन्विंस होकर वो प्रोडक्ट को परचेस करते हैं। And the last importance is reminder.
सपोज़ अगर टारगेट कस्टमर के माइंड में हमारे कंपनी का जो प्रोडक्ट है उसके बारे में पॉजिटिव एटीट्यूड है, पर ऐसा हो सकता है कि वो प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर कुछ समय के बाद में भूल जाते हैं, तो यहाँ पे कस्टमर जो है प्रोडक्ट के बारे में भूले नहीं, इसके लिए यहाँ पे प्रमोशन किया जा सकता है। तो प्रमोशन के थ्रू यहाँ पे कस्टमर्स को प्रोडक्ट के बारे में रिमाइंड किया जाता है। जैसे कि आप लोग देखते हो कि विंटर सीजन आता है तो बोरो प्लस का एडवर्टीजमेंट आना शुरू हो जाता है, या दिवाली वगैरह आनी शुरू होती है तो यहाँ पे एशियन पेंट के एडवर्टीजमेंट आने शुरू हो जाते हैं। सो, इस तरीके से प्रमोशन के थ्रू यहाँ पे कंपनी अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर्स को रिमाइंड कराती है ताकि कस्टमर जो है कंपनी के प्रोडक्ट को कभी भी भूले नहीं। सो, बहुत सारी कंपनीज है जो काफी सालों से मार्केट में ऑपरेट हो रही है, लेकिन उनको अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर्स को रिमाइंड करते रहना पड़ता है, बिकॉज उसका रीजन एक है कि कंपटीशन बहुत ज्यादा है और नए नए प्रोडक्ट आते हैं तो कस्टमर वहां पे अट्रैक्ट होते जाते हैं। तो कोई भी कंपनी ये नहीं चाहती कि हमारे कस्टमर जो है हमारे पास से दूसरे किसी कॉम्पिटिटर के पास चले जाए, इसकी वजह से यहाँ पे प्रमोशन करके कस्टमर को प्रोडक्ट के बारे में रिमाइंडर किया जाता है ताकि कस्टमर जो प्रोडक्ट को परचेस करना कंटिन्यू करे। तो ये सारे Importance है प्रमोशन के। ये मेरे यूआरएल है जहां से मैंने इमेजेस लिए हैं। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.